नमस्कार, उज्यालू रेडियो नेटर को कारेक्रम शुरुती संबेक पाट, प्राविदिक साथी संगर सब्ष्ट संगई, मा अच्योत के मेर्ये को श्वाग च्छा शुरुती संबेक को आजको शुरेंखलामा पनी हामी, कथाकार निर्दोस जीबन को मैया कथा संगर लीराई पोगे का सौं मैया कथा संगर विक्रम संबत देजार पचतर साल अशोज मा पईलो पटक प्रकासन वायको हो युरेका पब्लिकेशन ले बजार मले आयको निर्दोस जीबन को कथा संगर हो मैया वित्र का के कथा अरू आजको शुरुती संबेग मा बाचन गर छु यो पुस्तक वित्र साइतिकार दनराजगीरी ले भूमिका लेखन वायको चावने लेखराम सापकोटा लगायत ले सुबकामना देन वायको चाव निर्दोस जीबन को मैया कथा संगर दोजार पचतर साल को लोकप्रिय कथा संगर होरू मत देखु एक पुस्तको एस वित्रका केई कथा अरु बाचन करने करम मा मैले पईलो कथा मलाई बाचन देव पईलो चरण मा बाचन करचु बिये गरे को एक बर्स पची तपे अब छिट्टे बाबा बंदे अनोंचा नि आफो गर्व बतिभाय को कुणा थापाय वस्ची रमा खोशी होंचे अन्य योकुरो उसको पती राजनला सुनाऊचे पती पनी अवस्चे खोशी होंचे बंदे कुणा को भी स्वास्च रमाले तर राजनली कुणी वास्ता गर देना अब के मिले साब चुडाना जाए तर राजनला प्रस्णा थे आउंचे एर रमा आमरे वीवावाय को कती ने समाय बायरा तिमी आफै बनाता दुई बर्छ हो औनी इती चाणे आमीले शंतान को शपना देख्ना थालने हो बने तिमीले रमाले देख्ये का बविस्चे का थुप्रे सपना सबई चक ना चूर बार जाने चा आम्रों सपना केबल सपना मात्रे राने चा इनकी संतान वाईपची उसको एरचा गर्दे में समय फुत किन चा अनि चाय को ठामा जाना काम गरना आमिला बादा पुक्षा अरे रमा यो उम्यर था हमरों रमाय लो गरने उम्फिर गरने बविश्य को निमती योजना बनावने उम्यर को तेसलिए अलिला संतान को सपना नहों देखाऊं आउ बरू एक केशिन माया का कुड़ा गरों चहे नारे चहे नारे आमिला गायन कलता पुरन के बेजा सुनाए है चहे नारे होता मैले तो यस बारे कुट्टी पनी ख्याली राखे कि थी ना लाहा राजन अब क्ये गरने यो बच्चा ओ सेट बरू तो यो समसया आमरमातर वाई य आमि जस्ते समसया अमा परेका यो संचार मा देरे चहन टाई समसया बात भसना प्राइबेट क्लिनिक अरु खुले काचन जाना गारी सुरक्षित गरबपतन गरावन सके श puzzुच बरू तिमी छीटो तयार बायाला, आमी आजे क्लिनिक मा गायरा तिम्रो पेटमा भयको संतान को गर्वपतन गर्नु परछा चोरा चोरी तिमी जेवेपने आमीला माफ कराई, नत्र येरन तिम्रो जन्मले आमीला बविश्यमा अगाडी बढ़न देरे गार होने बायो के सपना को योजना चो, तिमीला कान राखते बन च राजन रामार राजन नजी कैको क्लिनिक मा जान्छा, गर्वपतन गरने पूरा तयारी को विला रामा क्या ड़राऊंचे राजन मलाय ते ड्वार पुल आगी रहाईचा तिमीला क्या होंदे ना गर्रोपतन गराउने तिमी एकली मात्रे होई ना उए रत को ती आया कसाने क्लिनेक माँ अहां एक सिन पस्छी लो रमा तिम्रु पालवा आयागा अल्दवेस्ट राजनली रमालाय गर्रोपतन का लागी बीत्र पठाउचा राफू बाईर कूरे राबस्चा अया गर्रोपतन गराउने लागदर रमा कराउंचे आमा तपेला क्ये बाईो आमा तपेला संचो बाई ना अनि आमा तपे किने रुनु बाखू गर्बाको बच्चाले आपु सुगा कुरा गरेको सम्दांचे रमा बैणी एसरी रुलाह क्या होंचे तपने एशरी रुन्डु बाई बने आमिले कुसेरी काम करने ड़ाक्टर ले यह मेरो खेलाउन संग खेले रभासुनीला अडि धृ। खेलाउनना अधूत थी बच्छाली वांच आमा हैर नुसीना मले खेलाउनाले रिखाउच नाई खेलाउना नाई। बच्चा आली ठूलाईचा बरू तपैं यो बच्चा आला जन्मा देनुस पहेँ नाई डाक्टर तेस्तो उन्ना आम विले शल्ला गरेड़ना यो बच्चा जन्मानी निश्कर्चा मतोगे काऊं। बच्चा फिरी बोल्चा आमा अमा मली सब्बाहई कुरा शुने तपैं यो मला मार्न पुलागनु बज़ गुराईचा कीना आमा की मदच्वरी बज़े कारण मला मार्न हजधेवनु नुँछा मदच्वरी बज़े पने तथूली बार तपैंको सेवा गरनेशू मला बचाव गरव बित्र मला न्यानु गरी राखनु वाय। मला जनकवती दुख रवला... मला जनकवती दुख्स वळला... वमला अनाता लाइमा लगर छोली दिनु। मला शनतान नवयका अवले लगर दिनुस। तरह मला नमारनूस, मला बचाऊनूस ये डाक्टर, तिमेरू रोहिला नियुको पारी नया जिवन देने ब्यक्ति आउँ बन्छाओ आफुलाई तरह किना मला मारना खुज देशाओ, के तिमी मा अलिक दिपनी मानापता चाई ना? तिमी बित्र इस्वर ले बास करेको आत्मा छे ना? ये तिमी ले मारने काम बंद करेऊ वने मिरूं बिर्त्यों उते ना? ये डाक्टर, मा मरना जानना, मला बचाऊ, मला जन्मीना देऊ ये डाक्टर बंचा, बैने अब्यक्षिन दार्यगर नुशाई? बचाँचे बोल देचा, अईया आमा, अईया बाबा, कथी कठोर मन तमयारको, मेरू मृत्यों मा खुशी उने, कथी कठोर मन डाक्टर तिम्रो, मेरू मृत्यों गरारा आफुला सफल ठानने, मेरू आशुले तिमीला पोल चा, अईया, अईया, गर्भको बच्चाको मृत आया, आया, डाक्टर, डाक्टर, राजन, डाक्टर, ओमाई गड़, यो क्ये वायो, राजन, डाक्टर, रमाला कस्ता सायले, डाक्टर बन्च, सारी, आमीले, आमारा बच्चा दोबेला बचाऊना सके नौ। योटा कथाऊ, एसे संग्रावित्र, अरको कथाऊब बाचन करशू, सिर्शक्ष, मर्नु अगी को भेट। जान्तेरा संगय फर्किन से ना सबही थोग थीयो, उस्ते थीयो, तर मात्रे निशा थीयो, उगाउमना हुदा राजन ले गाउगार एकदम है सुन्य लागयो, बिस्तारी राजन निशा को याद मतढ़ पीन ठालेो, कईली देखुर कहा बेटू जस तो उसलाव मतढ़े। सोहर गय को मैना दिन में राजन ला निशाली चिठी पठाई। राजन खूची वायो उसले सुचयो सोहर गयर पनी निशाली मला विर्शय की चाहिए ना। वो मला माया गर्ची उसको माया मा कुनी परिबर्त नाय को चाहिए ना। गरीबलाई दसें आय जें मेरी निशा कईली आवली र कस्चीलो अंकबाल करोंला बनताई राजन निशा संग को बेटको मीटु कालपनामा डूबी रायो। नबनताई दसें को संदर्वा पारे रा निशा गाउं फरकी राजन ला एके पटक दू योटा खुसीली बच्छायो। गाउं फरकना साथ निशाली पईलो बेटको बेगती हो राजन। उसला बेटेर निशाली संचो बिसंचो को कुरा सुच्छी। छूटे को केई समय वैपनी निशाला बर्सों वागी छूटे को जस्तो लाग्ष। दोबई प्रेमील रभावो कुन छन। दसने आयो गयो। तेस पचे का दिन फुर्षा दिला वाए। दोबई जना लोकी चिपी गाउं को पल्लो चवमा बगने खोला किनार मा गर दिन बिताउन लागे। उने रू माया प्रेम का कुरागर थे, दुखका सुखा बार थे औनी माया महराओं थे। अब क्रमस राजनर निशा को संबंद बारे दाउगर मा हल्ला फईलियो। बाय को गतिवेदी बंदा ठीक उल्टो आल्ला। अन्तेमा यो कुराग निशा को बाबाला कसे ले सुनाई दियो। अपने छोरी बारे इसता हल्ला सुने रपचावनों नसके का उनले। ततकाल निशा को बिहे कर दिने वाए। शोहर को एक उद्ध्युक्पति को छोरा संगा। प्रेम जोडी का लागी यो बंदा अरको दुखत कुरा कियो न सक्सा। यो सब्भाई निशा को इच्छा बिरुद्धवाय को थियो। उता राचन केई गरन सकने अबस्तामा थिया न। प्रेम गरीर एका दुबईली एकले अरको लाग गुमाउनु बायक अरको बिकल्पबाई दिया न। जहां इच्छा हुँदे न, त्यहां अनर्थ जन्मान छा। यस्ते वाय निशालाई उद्ध्योपतिको छोरा बनेर बिये गरेको बायता पनी। तिस्तो खास केई थिया न। निशाले बिवागरेर सहर गय पची सारे दुखा पाई। एक कर्थमा उफसी, चासु सशुरा बाट कईले मायार सयक बनी पाई। कसे की श्रीमतीर, कसे की बुहारी बनना गय की उक्यबल दासमात्री बन्छे। लोगने बनाऊदो, सदने रक्षी खायर आदा रात्मा गराउं थियो। नाना थरी चाइदो नाचाइदो बोलतियो। रडा को मच्चाउं थियो। अत्याद्धिक रक्षी सेवन के कारण एक दिन निशा को पतिको असामाईक ने दनुछ। एस संगे उसका सपना को रातमा उउसी को चाया बर्च। कलीलो उमेर मै निशा बिदवावाई। विदाताली उसला बिदवावानाई दियो। शियोदो को सिंधोर पकाली उ। अब निशा साचो-चाचरा के लागी कहाडो बनी। यहलारा तीरसकार को पात्र बनी। बोग मा बोजन, प्यास मा पानी न पाउनी दिन पनी आये निसागा। अब कसको मो खेरेर बसनो उसले, बास्तवीक प्रेम कते चूटे को थियो, नाम को लोगने खरानी बारे बिलाई सागे को थियो, अब आफू माईते गर्मा पनी फर्के रणना जाने, बरू मर ने उपाय सोची, आफू मर नो अगी आफना उनना सके को प्रेमी राजन ला एक पटक बेटचू, उसले मन मने आफें संगवानी है। निशा खूईले को अनवार लियर, राजन को गर्मा उसले बेटना मने रगाई। उता राजन निशा के बियोग मा जेंते जिन्दगी जीर आएकु थियो, बिये पनी गरेकु थियो ना। जब निशा ले राजनला मेरो राजन मने र बोलाई, उचक्क पर्यो, बन्यो, यो कुन पागल नियो, तिमी नी पागल, मपनी पागल, निशा ले राजनला समझावते बन्चे, मत तेही तिमरी उनना सके की निशा हूँ राजन, यो निड़ाई मली लिये क्योई ना, मला जबर जस्ती बाबाली बिये गराई देर, तिमी संग छुटाउना कोजनु बायो, इसमा मेरो केही देख चले न, मले माफ करे राजन, मले माफ कर रहा हूँ, राजनली निशाला चिनी आलेओ, अनि डाक को छोड़ेर अंकालो हाल दै, रून थालेओ, राजनली निशा को योश्तिती बारे जानना चाहादा, निशाली सबैली बिस्तार लगाई, निशा को य कुराले राजन फेरी बने रूना धाल छा सुक्रा का लागी मेरो साथ छोड़े के दिम राज यू हालत बक्कानी दे राजन मन छा अब जे नहुनू थियो बायो तिमीलाई मेरो बाहे गरका के उनन लेखे को सहिन निसा अब हामेली बिहे गर न पर छा मर्नू अगी एक पटक राजन ला बेर्चू वनेर घड़े की निसाले अन्त तह राजन चंग अरको बिहे गर छे शुर्ति संब्यग मा अले तपहले सुन्नू भाय को कथा मर्नू अगी को भेट कथाकार निर्दोस चीबन को मैया कथा संग्रावित्र संग्रहित मैं ये दू योटा कथारू सुनाएं पविलो कथा मलाई बासन देव रायले बासन गरेको कथा मर्नू अगी को भेट कैई बेर मा इसे संग्रावाबाट अरू कथारू लिये रावने सु उज्यालो सुन्धे करन्वला सीधाकुरा प्रष्ट बिजारू उज्यालो रेडियो नेट्वर्क कारेकन शुरुति संब्यग मा तपैला फ्यरी च्वागाच्छा शुरुति संब्यग तपाई उज्यालो रेडियो नेट्वर्क काट्वाण मन नव्य मेगाहर्च संगाई देश बरीका बीविन रेडियो स्टिशन बाट एके साथ सुनी रनुबैकोच्छा शुरुति संब्यग मा हमियाज कथाकार निर्दोस जीवन को मैया कथा संग्राव वित्र संग्रहीत कथारू सुनी रैकाचों अब मैले एसे संग्राव बाट सुनावने अरको कथा को सिर्षक्ष संकामा मित्रता मेरी श्रीमती तेरो जिम्मा महाई राम कसले बन्यो प्रेम बीपरित लिंगी संग मात्र होंच बनेगा कित प्रेम उदेन जब यू होंच जाद दर्म बन लिंग देखी मात्य उठेरोंच दुनिया एका तिर बहीरा दापनी प्रेम अरको तिर अठात एका तिरों न सक्ष एई उधारनो राम्र प्रदीव को आपनो प्रेम मा कमी उनना दिना दुबई सतर का उन थे खादा बस्ता इंडदा डूलदा प्राय संग इड़ थे उन्हेरू स्कूल क्यामपस पनी संगई जान थे एक देखी और को टाड़ा उनना परुस्पने र क्यामपस पनी संगई पढ़ने योजना बनाय का थे पड़ाई पची प्रदीप लि रामला आपनो बाबा को कंपणि मा मैनेजर का रूप मा कामगरन अफ़र गर्यो उसको इमान दारी तार लगन चिलताले प्रदीप ला भित्रकते छोय को थियो राम का लागी किको छिस्काना आंखो बनेची बायो उसले प्रदीप को यो सुन्नर प्रस्ताब सहजी स्विकार करें। अब उनेरू जागेर को सिल्चलामा पनी संगे वाए। आपने साथी आपो संगे होदा दुबै खूसी थी। प्रदीप को बाबा देरेज शुब्यापार को लागी देस भाईरने भाईर अनों थे। आमा छवरा को प्रगती देखना न पाऊंदे बीती सकन भाईको थे। तेसले सहर मां प्रदीप ये कलो पनी बाईओ, उमेर पनी बाईओ, उसले सहर तीरे बीए गारेओ बीए गरे पनी प्रसास्त समय स्री मतिला चुट्याओन सके ना राती संगई वाय पनी दीन मा उख कहां कहां बाईर आन थियो करले काई बिदा मीर आयर बाईर रेस्टरेंट मा खाना खाना लई जान थियो स्रीमतिली पनी उसको बेश्टताले रामरारी बूजे की थी स्रीमतिला दुखाना होस्वनेर प्रदिपले कर्मन नोकर राख्यो बाणा दुने देखी लुगा दुने समा सब्बै नोकर लेने कर्थियो स्रम को रामरे पारिश्रमेक दियो क थी उसली ब्यापार के लागी वनेर एक दिन प्रदिप सिंगापूर जाननु परनिवायो तेसमा रामला पठार उन्थियो वने किनो उन्थ जानते हो लार फर्म स्रीमति दुई जिव की थी उसको स्यार गरनी मांचे चाहिन थियो प्रदिप की श्रीमति आजबंदा बोली बारी बन देई थी उसको पेट ब्यलोन जस्तो बढ़ देए थियो पेट मा बच्चा और काई रहे कि थी अब त्यों बच्चा पेट बाइज निश्कियो प्रदिप एक छोरा को बाबू बनेओ प्रदिप को बचन में ले पूरा करना सकती नकी बनेर रामले खुब एर विचार करियो बांचा मा सवय करियो बजार बाटा सामान ले दीने देखी और थुप्रे काम करियो समाज नो चाई सहर को उस चाई तो गाउं को बेक्तिके जमात तो नी समाज बने को समाज ली रामलाई खराब नजर लेरी दियो जसको मनमा पवित्र ताच शोच ताच उसे माती समादली संका गरन थालियो उदा उदा यो कुरा प्रदीप को कानमा समेत परियो दोई मैना पची बल्ला प्रदीप नेपाल फर्कियो प्रदीप आयको खुची मा राम उसलाली न बिमान स्तल्समा पोईयो अंगालो आलना राम लेके खोजे को थियो ताड़ बस्से को राम रो प्रदीप ले रुख को बोली को लियो विचर राम छक का परियो प्रदीप ला क्या वयो वन्ने कुरान उसले थाबाय न वा राम वा आच तिम रोश्चेले चेरा बल्ल थाबायो मघारमान नवाईको माका ँछुपी, मेरी शिर्माती संग पौल के होई न? प्रदीपली. właśnie दा तीखो बचन बोल्यों. स्मा प्रदीप को आरप जूट थियो. उसले चिमेकी का कुरा सूने को थियो. घर्भपती शिर्माती लाई. राम ले सहची कसर यस्तो करना सकते हो त्यो पनी आपने साथी को स्रिमतिले प्रदीप को अस्तो गेनलागद कुरा सुने राम ले आका बहरी आशु निकाले हो अब उसको कमपनी मा कामपनी न गरने राजसमा को मित्रताला यही टुंगो लगाऊने विचार करच प्रदीप ले युक्ड़ा स्रिमतिला बनना सकते हो तर नोकर को माध्यें बाट उसके स्रिमतिली थापाऊने अनी बहय को सब्वे कोरा बताए दिन छे नोकर पनी राम को अस्चली बेक्तित्तो बारे बताऊने यो सब्वे यथार्त सुनेर प्रदिप छागा बाटा खासे जहें उन्छा, तर अब उस संगा पहली को जस्तु मित्रता बागी हुन देदा संकामा मित्रता सिर्षक को यू कथा, निर्दोस जीबन को मैया संग्रा बाटा मैले बाचन गरेको कथाओ अब इसे संग्रा को सिर्षक कथा, मैया को बाचन सुनाऊचू मैयालाई, कतिखेर गर पुगुलार आमाला अपुकक्चा साथ मा प्रतम भयको खुशी को खबर सुनावला बने लागी रायको थियो मैया खुशीले अगी पसी बन्दा चीटो चीटो गर आई पुगी, उप्रिदेर बुरकोसी मार दई उगर आई पुगदा, आगन मा मांचे को भीड थियो, भीड देखे पसी मैया को मुटू जिरिंग गर्यो, डर लागे जसतो भयो, किये बायको बने जिग्यासा बाला थाली उसले पंचमी का पाईला गंदाई मैया गर को डोगा मा के पुगी की थी, उए एक काशी चिच्चाउन थाली, उसको मुख बाट जरजराऊंद आबाज मा आमा सब्दनिस्क्यो जसले खुशी को खबर सुना होना उप्राँ दे मैया गरा आयकी थी, उए मानचे हाथ फाले रा पिड़ी में लड़ी राखे को देखी, तेव मानचे मैया की आमा धिन अब प्रतम होदा कथी खुशी भय की थी मैया, यो खबर सुने रहे आमा पनी खुशी ले उप्रिनों चा बने सोचे की थी, तर अब मैया को उप्राइले कुने अर्थ राखे नौ उफतलक का गली, हाथ कोड़ा लूला वाई गाए, अब आमा सब्दर सम्जना मा सिमीत वाई की थीन, तस्पीर रिदे मा रहने बरिन, बाउ मरे सुरा रा आमा मरे टूरा बने चे वाई मैया, मृत्ति उचेत मैया मा पशी सके को थीन, मात्र उसलाई मांचे जन्मे पची मर सब आने था थियो, तेस माथी खादा खादे को गास जस्तो अबस्तामा छोडे र, आमाले ती चाड़ो आफुलाई छोडे र जानु अला बने उसला लागे के थिया न, आमाको सोक मा मैया ब्योवाल बने र रोई, वो आफु मात्रे रोई न, उसको को मल गलाबाटा सब आनुख किसे सलाव मूने जेन, कहां जे रूई रूई ले सब आफुलाई द्रबीत बनायो, छिमे के ले पीडी बाटा उठाए र बोवर ले आये, र अपनी उरुना छोड़ी न, शोके को गलारा आबाज ले मैया आजे पनी हिक्का हिक्का गरदे रोई रही, आमाको बियोग मा रोई रहे कि मैया ले अब बाले समझन थाली, बा मैया कला की विश्वास काम्र डर बढ़ी थे, आमाने नवए बसी बविश्य की एक अर्की आमा अर्थात मैया ले चुरक्चित महसुस करना सकने बाता बन पाये दा, बाज़ाई ले रक्षी पिये र, जुआता आसकेले र, डुन्मनाओ दे कराओं थे, नाना थरी गाली बगते, उदो नहुदो बोल्थे, मैया को अफने अस्तितो संकट महा पर दे गयो, कैई समय में बाले दोस्त्रू बिये गरे, समयने तया दोस्त्रू बिये गरता चोरा-चोरी दुखी उन्चन, तर मैया खोशी ब तेसको मार मा परी, मैया, उसले पोड़े को देखी, खाय को, लाय को, निड़े को समय कांची आमाले रिस कर थे, तर बालाई ठेगान में राखने कांची आमा को सकती देखे रहू, आमसे खोशी बनी थी मैया को सिप कसे का अगिलतीर चल देगा, आफनो बाबु को अगाड़ी हो सिया, कांची आमा को अगाड़ी कापी कलम्र किताब समयानी मैया का हातले अबहसिया, डोको नामलो समयाने बाए, आफने गर को अगिलतीर बाटा साथी संगी स्कूल कायको देखता, उसको मन गाठो पर थे, गर कई काम दन्दा, गोबर भालने, चुलो चोको गरने, कास तावरा, अनि कुडो पराल करने उस एदि आफूले कांचियामा संग एस तो बिवार गरे को खंडमा गरबाट निसकनु पर सा, अनि निसकर कते जाने ठाउपनी ते चाहिना, उसला बली भाती था थियो, तेसे लिए उचुपचा आप सान शकने सम्मा साधे गरी मैया, सुरीलो आवाज मा कसली मैयाला बोलायो, वो एता उती फर्केर एरी, एता के एता, उसले आफू याँचु बनेर मैयाला देखाई, बल्ला देखी मैयाले एक चिन तलमाती एरी राई, आवाज बिल्कुल चिने को जस्तो लागयो, तर पईरनली अलमल्ला परी मैया, चिने नवर मैया, आफुला चिनाओना खोजियार के लिए, मा जुमा के ता, आमी संगे पड़े कोईने साथ समा, ए जुमा पो, मैया जल्यास सबै, फेर एक पट मैया समझें छे, कुने दिन जुमार उस संगे इस्कूल जान थे, उस संगे गहर फरकिन थे, साथ कक्चे समा संगे उन्डर लिप पोड़े का थे, बीच्चाई मा, जुमाला उसका काकाले, सहर को कुने रेस्ट्रेंट मा जागिर लगाय थे, ते उस संगे छुटे को थे, मैया ले जुमाला आफने जीबन को अधारो पाठो बताई, मैया का कुरा सुनी सके पची जुमाले उसला बानी, मैया एदी अप्ठारो मांदीनो बनी हिड़ा उते दिरजाम, रेस्ट्रेंट मा कमाई पनी रामरे उन्च, मला खान लाउन पुगे के छ, गाउमा बंदाता क पत्तियो कथी सुखा उन्च सहर मा, बरुमा आफना सावला बने र मैलेने काम गरनी रेस्ट्रेंट मा काम लगाए दिने सहय करचु, सहर रपईसा सुनी पसी मैया कानुहार मा अराय को खुसी फर्कियो, उक खुसी भाई, उक तक खुसी लाम समय सम्मा कायम राखना एक रा सहर राय कसी, केई दिन मैया जुमा को डेरामा बसना थाली, जुमा बयलुका रेस्ट्रेंट जाने गर थी बने, मैया गर कुरेरा बस थी, ब्यानमात्र जुमा कर आऊं थी, जुमा को जस्ते प्रगतिगरनी मैया को रहरले मुना आलना थाली सके गुथियो, केई दिन बिद जुमाले साथी महियाला आफिले काम गरने रेस्ट्रेंट मा काम मा लगाई दी। शुरू शुरू मात महियाला रेस्ट्रेंट को काम गरने सारे अफ्ठारो गायो। विस्तारे जुमा को सवयगले करदा उचिते रेस्ट्रेंट को बातावण मा गोल मील भाई। काम सिख तेर गर दे गई, यह सरी महिया ले काम गरी को बर्स दिन बैसकता पनी सोचे जस्तो पैसा कमाउने बने सकती ना, तरो जुमाले कुछ सरी कमाई ओला पैसा आपने रो उचक का परन्थाल छे एक दिन अचम्मा बायो, रेस्टिंट में एक जना ग्राहक ले महिया ले सारी रिक्संपर कुटने मिती प्रस्ताब राख्यो उड़ी इसले चूर भाई, अनि ग्राहक को गाला में कोस्चे रेक्था पड़ लगाई दी यो कुरा उसले अपनी साथी जुमाला शुनावदा जुमा मुर्चा परी परी आसी, किना की जुमा को जिवन में अपनी इस्ताकटना गठी राएका थे शुरू सुरू मात जुमाले पनी महिया ले जस्ते कईयों ग्राहको काला में थपड लगाई कियो तर सहर को जिवन, तेस माती पनी सहर को महंगाई को कारण जुमालाई आफने पेट पालना समित सारे गारो पर्यो तेस पसी नहीं जिवन आपन को निमती बाद दे बारे जुमाले उस्ता काम गरना थाली पैसा संगा आफनो इजद साटना मन्जूर भाई जब महले सरीर बेशन थाले, कमाय पनी रामरो न थाले जुमाले निर्धक का मही आला शुनाई याँ पैसा वैपसी ने प्रगति पायको मानींच तर समा मले कुने पश्चा ताप चैना सार्मा सुक मही तरिकाले बाचे के चुकारे जुमाले का कुरा सुनेर मही आश्चरी चकीत भाई, एक ओरो हेरे को हेरे भाई कुरा एक मन्द जुमाले को गुरा ठीको, जस्तुपनी लागयो मही आले आखिर बोको पोटले यार बासन बंद सकीत देन बन्ने समा उपोगी बासना का लागी केने केत गरने पर सा मुटु दारो पारी मया अवस्चहर मा सरीर ब्यस्न राजी भाई मोल तोल करे रहो ग्राहक संग बसन थाली उसका लागी ग्राहक अवद्यपता बन थाले मीठो खाना रामरो लाउन सकने भाई हर दायर दे जेवस मया ले छोटो समय में रामरो प्रगति करी उसला जे कुरा को अबाब थियो तेव पाउन थाली उसको शरीर नहीं उसको परिवर्थन र प्रगति को कारक बन पुगयो आप में लाद आन्य बाद दी एक दिन को कुराओ महिया रेस्ट्रेंट बाट चिट्टे कर फरकी उसको शरीर एकदमे ठकेत्र गली थियो उसला बेस्चरी जोरू पने आई रहे को थियो अन्वार रात हो थियो चिट चिट पस्चिना पने आई रहे को थियो क्यों बाए मैया जुमाले आपने हाथ उसको निधार में राखते बली ती मेला तो जोरु आयोगा जुशतो चा इंडियाला अस्पताल जुमाले उपचार कलागी मैयाला अस्पताल लाई जांचे सबाई चेक जांचे उन्छे तर रिपोर्ट मावाने महियालाई एचाइबी बायको संकेत देखेंचा महिया लवने योखी गरिस्ताली रिपोर्ट आय पची जुमा महियाला अंगाल दे रून धालची वो आपने चागाबट खसे जै बनची जुमा आपुपनी ते काम मा समलगन रायकमा कताई मला अपने याचाइबी ते बायको छैना बनने प्रस्ना उसका दिमागमा कुमी रांचा टाउको दुखन धालचा महिया अपने रून धालची एर महिया अब रुएर केई उने वाला छैना जे नौनुत्यों ते बायस सक्यों आप विला समालने कोशिस कर महिया ताउकली ताउकली पैसा कमारे रामरो लावने मीठो खाने अनि महिले जस्ते शुखी जिवन बितावने सबना देखे की थीज तर आपना सपना सबे कापने अपने कारणि चक ना चूर पारीज पैसा का लागे आपना जिंदगिली बरभाद पारीज अब तब तविल तोईने कमाई का इस सब्बे पैसा को किगा जुमाली रुए रहे कि महियाला अपना अंगालों मेर आखेर समझाई अब उम्म बास दिन, मैयालाई एस तो लागयो, अब मैयाको कथा सार्चंग्छेतमा एसरी पढ़न सकी निवायो मैयालाई, आमाले छुडर गए पची उटूरी बाई, बाले कांची आमाले आये, कांची आमारा बाह, दुबई देखी सायरन, जुनकुरा मैयाले पनी सान सकी निवायो इसकुल पड़धा की आफनी साथी जुमा, गाउंगये को मेसो मा पैसा कमाउनी रहर ले उस संगई सहर आई, रेस्ट्रिट मा काम शुरु गरी, बिस्तारे शरीर बिजन थाली, मनग्ये पैसा कमाई पनी गरी, तर पैसा कमाउनी लोब मा उसले अरको कमाई गरी, HIV AIDS, अब म मैया कथा संग्रा को यो सिर्ष कथा मैली सुनाए, निर्दोस्ट जिबन को कथा आउयो, निर्दोस्ट जिबन को मैया कथा संग्रा बाट मैली असलाई बाचन गरेको थी, निर्दोस्ट जिबन लेकनोंच, नेपाली गीत संगीत मेरो जिबन को अभिन्न पाटो हो बने आधरणी अभ्यक्ति कभी गजलकार लेकराम सापकोटा सुरे प्रकास बुसाल, सुर्जन अधिकारी, पुस्प अधिकारी अंजली, सुधिप्तिवारी आयूस, लक्समीगी मिरे बिजय विश्वकर्मा गोर्खे साईलो, सुनिता गीरी लाई एती बला समझान चान्छु, य निर्दोस जीवन को कथा संग्रह, मैया वित्र संग्रहित, चारोटा कथारो हमीले आजको सुरुति संब्यक मा सुनियो, मलाई बांशन देव, मर्नु अगीको बेट, संकामा मीत्रता, र मैया आजा हमीले बाचन गारेका एस वित्रका कथारों, यो संगई सुरुति संब्य हाउस्त, अरको सुक्र बार, अरको कुने गद्दिले राउने छों, के सगी मंगल बार को सुरुति संब्यक मा पनी आमरे बेट कार हुने ने छों, तब समको लागी प्राविदिक साथी संगर सबिष्ठ, र मप्रस्तोता, अच्योत की मेरी बिधा हन्छों, नमस्कार, नमस्कार, उज्जालू रेडियो नेटर को कारेक्रम सुरुति संब्यक पाट, प्राविदिक साथी संगर सबिष्ठ संगय, मा अच्योत की मेरी को स्वाग च्छा सुरुति संब्यक को आजकु श्रेंखलामा पनी हामी, कथाकार, निर्दोस जीबन को मैया कथा संगर लिर आईपोगे का सौं मैया कथा संगर बिक्रम संब्यद देजार पचतर साल अशोज मा पहलो पटक प्रकासन वायको हो युरेका पब्लिकेशन ले बजार मा ले आयको निर्दोस जीबन को कथा संगर हो मैया बित्र का केई कथा आरू आजकु श्रुति संब्यग मा बाचन गर छु यो पुस्तक वित्र साइतेका दनराजगीरी ले भूमिका लेखन वायको चा वने लेखराम सापकोटा लगायत ले सुब कामना देनुग वायको चा निर्दोस जीबन को मैया कथा संगर दुएजार पचतर साल को लोकप्रिय कथा संगर हरू मत देकु एक पुस्तको एस वित्रका केई कथा रू बाचन गरने करम मा मैले पईलो कथा मलाई बाचन देव पईलो चरण मा बाचन करचु बिये गरे को एक बर्स पची तप में अब छिट्टे बाबा बंदे अनुँचा नि आफो गर्व बतिबाय को कुड़ा थापाई बच्छी रमा खोशी उन्चे अनि यो कुरो उसको पती राजनला सुनाऊचे पती पनी अवस्चे खोशी उन्चा बंदे कुड़ा को विश्वास्च रमाले तर राजनली कुणी वास्ता गर देना अब के मिले साब चुड़ाना जाए अनि तपैं आमरे संतान उन्चे कुड़ाली तेती खोशी देखेनी उन्चा राजनला प्रस्ण तेर श्यांचे एरा रमा आमरे विवावाय को कती ने समाई बायरा तीमी आफे बनता दुई बर्चा औनी एती चाणे आमिले संतान को सपना देखना थालनी हो बनी तीमीलेर मेले देखे का बविष्य का थुप्रे सपना सबै चक्नाचुर बार जानेशा आमरे सपना केवल सपना मात्रे रानेशा इनकी संतान बायपचे उसको एरचा गर्देमें समय फुतकीन चा औनी चाय को ठामा जाना क्याम गरना आमिला बादा पुख्षा अरे रमा यो उम्मेर ते हमरो रमाय लो गरने, उम्फिर गरने, बविस्य को निम्ती योजना बनावने उम्मेर को, तेसे लिए अलिला संतान को सपना नहों देखाऊं, आउ बरू एक केशिन माया का कुडा गरूं जहे नारे, जहे नारे, आमी नगाएं, कल्चा तुरन के बेजा सुम्माय है, जहे नारे होता, मैं लिए तो यस बारे कुड़ी पनी ख्याली राखे कि थी ना, लाहा राजन, अब क्यो गरने यो बच्चा, ओ सेट रमा, यो समस्य आम्रमात्र वैना, आमी जस्ते समस्य आमा परेका यो संचार मा देरेशन, तैस समस्य बाट बस ना, प्राइबेट क्लिनीक अरु खुलेकाशन, जहां गरे सुरक्चित गर्वपतन गरावना सकिन छ, बरू तीमी छीट्टो तयार वायाला, आमी आजे क्लिन आमी लाई, बविश्य मा अगाडी बढ़न देरेगार होनी बायो, क्यो सपना को योजनाच, तैस पूरा नहुनी बायो, रमा को पेट मा कान डाखते बन्छ राजन, रमार राजन नजी क्लिनीक मा जांच, गर्वपतन गरनी पूरा तयारी को ब्यला, रमा क्यो डर हाऊंच राजन, मला है ते ड्वर पूरा आगी रायाच, तीमी लाग क्या हो देना, गर्वपतन गरावनी तीमी एकली मात्रे होई ना, उए रता, क्वती आया कासानी क्लिनीक मा, अहां, एक सिन पस्छी, लरमा, तीमर पालो आयाग, अल्द वेस्ट, राजन ले रमालाई, पुरे राबसा, अहां, गर्वपतन गरावनी लाग्द रमा कराऊंचे, आमा तपयला क्ये बायो, आमा तपयला संचो बायो, अने आमा तपय केने रुनुबाकु, गर्वपक बच्छाले आपशुगा कुरा गारेको सम्दाँचे रमा, बैनी, इसरी रुएर का होँँच, तपये रुणुबाय बनी, आमीले कसे रिकाम करने, डाक्टर ले रमालाई सम्झावना खोच, बच्छाले बन्च, आमा नरुनुशन, तपये रुदा मलाई बनी रुणा मन लाग्च, नरुनुशन के आमा, रमा, डाक्टर मलाईते सारे गारवायो, प्रिडावायो, मत मर बच्छा, गररपतन गरावने अउजार सम्झेर, यो मेरो खेलावना हो आमा, अब मेरो खेलावना संगा खेलेर बच्छो निला, अनि फेरी के वेर बच्छाले बन्च, आमा, यरनुशन, मेरो खेलावनाले मला हिरकाउँच, यरनुशन, मला खेलावनाले हिरकाउँच, न नहीं मला यस तो खेलाऊना चाही देना पूद्ध… नहीं दर्डर में बच्छा जन्मा देना थो तर्ली पूद्ध नियों में बच्छा आली ठोली चाहिं एई भरुला को भरु तो यह जन्मा कोदी नहीं आमा महली सबबभाई कुरा शुने, तपाय तॉमाल मारन पा लागनुण बाए कुराये चा। कीना आमा? की मा छोरी बायेको कारण माला मारना खस देवनुझा, मा छोरी बाये पनी थूली बार तपायेको सेवा गरनेशु। मले बचावनुस आमा, मले नमारनुस, मा तपायनला खुशी दिनेशु, तपायनला थाचा आमा, इसरी गरुपतन गर्दा कती डाक्टर, इंजिनियर, ओकील, संगीत कार, मंत्री जस्ता ठुला मांचे गुम्रतिव भई राखेकोच, कताई तपायनको संथान भविस्चमा इ मले बादा आउन्चा वनिवरु मलाई अनाथा लायम लगर छोडी दिनुस, कित मलाई संतान नभयका अवले लगर दिनुस, तप्र मले नमारनुस, मले बचावनुस ये डाक्टर, तिमेरो रोहिला नियको पारी नया जीवन देने ब्यक्ति आउँ बन्चाव आफुलाई किना मला मारने खुज देशाओ, कि तिमे मैं अलीगदेबनी मानाभता छाए नί, तिमें बितर इसवर ले बास गरे को आत्मा छै न, ये तिमे ले मारने काम बंदा करे वनि मेरों मृत्यों हुतेना, डाक्ठर, ममला मरना जाननी in मला बचावू, मला जन्मीना देवू दाक्टर वांचा बैने अब एक्षिन धार्य गर्नु साई बचाँ से बोल देशा अया आमा अया बाबा कथी कठोर मन तमयार को मेरू मृत्युमा खुशी हुने कठी कठोर मन डाक्टर तिम्रो मेरू मृत्युमा गर्यार आफुला शफल ठानने मेरू आशुले तिमिला पोल चा अया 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 गर्भक बच्चा को मृत्युमा अया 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 डाक्टर राजन डाक्टर ओमाई गड़ यो क्ये वायो राजन डाक्टर रमाला कस्तो शायले डक्टर बंच, सरी, आम इले आमारा बच्चा दोबेला बचाओना सके नो. मलाई बाचन देव सिर्षक को यू कथा, मैले निर्दोस चिबन को कथा संग्रह मैया बाट बाचन करेकू युटा कथा आवो. एसे संग्रह बित्र अरको कथा आवो बाचन करशू, सिर्षक सा मर्नु अगी को भेट। संग्रह फरकें थे. एसेल्ची समद दुबेई संग्रह इड़े, संग्रह खाए, खेले, तर एसेल्ची पचे निशाले उच्छ सिक्छार्था सहर जानी निड़े गरी. जिनकी वो अली उने खाने के छोरी थी. राजनले आखा वरी आशूलियर, निशा को सुबयात्रा अनि सक्षिक सफलता को कामना गर दे, बिदाई को हाथ अल आयो. गाउगर मा सबही धोक थियो, उस्ते थियो, तर मात्रे निशा थी नो. वो गाउमन अउदा, राजनले गाउगर एकदमे सुन्य लागियो, विस्तारी राजन निशा को याद मा तड़पी न थालियो, कईली देखूर कहां बेटू जस्तो उसलाव न थालियो. सोहर गाई को मैना दिन में, राजनले निशाले चिठी पठाई, राजन खूची बायो, उसले सुचियो, सोहर गाई रापनी निशाले मला बिर्शे की चाहिना, वो मला माया गर्शे, उसको माया हमा कुने परिबर्दन आये को चाहिना, रो नावस पनी, गरीब लाई, दसे साथ मेरी निशा कईले आवली, रा कस्ची लो अंकमाल गरों ला बन्ते, राजन निशा संग को बेट को मीटु कालपना मा डूबी रायो, उना बन्ते, दसे को संदर्वा पारे रा, निशा गाउं फर्की, राजनले एके पटक, दू योटा खुसी ले बच्छायो गाउं फर्कना साथ निशाले पईलो बेटे को बेखती हो राजन, उसला बेटेर निशाले संचो भी संचो को कुरा सुच्छी, छूटे को केज समय वैपनी, निशाले बर्चों वागी छूटे को जस्तो लाग्ष, दूबै प्रेमियल रभाव कुन छन, दसे आयो, गयो, थेस पचे का दिन फुर्षदीला वाए, दुबै जना लोकी छिपी गाउं को पल्लो छवमा भगने खोला किनार मागर दिन बिताउन लागे, उनेरू माया प्रेम का कुरागर थे, दुख का सुखा बार थे, अनि माया महराओं थे, अब प्रमस राजन र निशा को संबंध बारे दौगर महला फईलियो, बाय को गतिवेदी बंदा ठीक उल्टो आला, अन्तेमा यो कुराग निशा को बाबाला कसे ले सुनाई दियो, अपने छोरी बारे इसता हला सुने र पचावन न सके का उनले, ततकाल निशा को बिहे गर दिने बाय, सहर को एक उद्योपति को चोरा संगा, एक प्रेम जोडी का लागी, यो बंदा अरको दुखत कुरा कियो न सक्सा, यो सब भई निशा को इच्छा बिरुद्धवे को थे, उता राचन केई गर न सकने अबस्ता मा थिया न, प्रेम गरीर एका दुबईली, एकले अरको लाग गुमाउनु बायक अरको बिकल्प बाय दिया न, जहां इच्छा हों दे न, त्यहां अनर्था जन मन्छा, इसते बायो निशालाई, उद्ध्योपति को छोरा बने र बि केबल दास महत्री बन्छे, लोगने बनाऊदो, सदे रक्षि खायर आदा रात्मा गराउं थियो, नाना थरी चाहिदू न चाहिदू बोल्थियो, रडाको मत्चाउं थियो, अत्याद्धिक रक्षि सेबन के कारण, एक दिन निशा को पतिको असामाईक ने दनुछ, एस स आले उसला बिदोहा बनाई दियो, शियोदो को सिंधूर पर खालियो, अब निशा साचो साचोरा का लागी घाडो बनी, एला रा तिरस्कार को पात्र बनी, बोगमा बोजन, प्यास मा पानी न पाउनी दिन पनी आये निशागा, अब कसको मोग हेरे र बसनो उसले, बास्त निशागा, खुईले को अनुवार लियर, राजण को घर्मा उसला बेतन मने र गाई, उता राजण निशा के बियोग मा जेंतें जिन्दगी जीर आये को थियो, भी येपनी गारे को थिया न, जब निशाले राजणला मेरो राजण मने र बोलाई, उचक्क परियो, कुन पागल नियो तिमी नी पागल मपनी पागल निसाली राजनला सम्झावती बन्छे मत्ये तिमरी उनना सकी की नीसा हूं राजन यो निरड़ाय मली लिये क्योई ना मला जबर जस्ती बाबाली बीह गराय दियर तिमी संग छुटाऊना खजनु बायो इसमा मेरो के ही माफ करे राजन मले माफ कर रहा हूं राजनली निसाला चिनी आलेओ और डाक को छोडेर अंकालो हाल दै रून थालेओ राजनली निसाको यो श्तिती बारे जानना चाहादा निसाली सवै बेली बिस्तार लगाई निसाको यो कुराले राजन फेरी बनी रून थाल चाहादा शुक्का का लागी मेरो साथ छोडे के दिम राज यू हालत बकानी दे राजन मन्च अब जे न हुननों थियो बायो तीमिलाई मेरो बायक अरका की उनलेखेको शाईनी निसा अब आमेली बिहेगर न परचाहाद एक पटक राजनलाई भेड़चू वनेर घड़ेकी निशाले, अन्त तह राजन चंग अरको बिहेगर छे। मर्नू आगी को बेट। कैई बेर मा येसे संग्राबाट अरू कथार लियरावनेशू उज्यालो सुन्धे कन्वालाई। सीधाकुरा प्रष्ट विचार उज्यालो रेडियो नेटवर्क। कारेकन सुरुति संब्यग मा तपैला फेरी श्वागाच्छा। सुरुति संब्यग तपाई उज्यालो रेडियो नेटोर कार्ष्पाणमा नवे मेगा हर्ष्ट संगाई देश बरी का विविन रेडियो स्टिशन बाट एके साथ सुनी रनुबैक। सुरुति संब्यग मा हमी आज कथाकार निर्दोस जीवन को मैया कथा संग्राव वित्र संग्रहीत कथारू सुनी रैकाच। अब मैले एसे संग्राव बाट सुनावने अरको कथा को सिर्षक्ष संकामा मित्रता। मेरी श्रिमती तेरो जिम्मा महाई राम असले बन्यो प्रेम बीपरित लिंगी संग्रह उन्चा बनेगा। कित प्रेम उदेना जब यू हुन्चा जाद दार्म बाण लिंग देखी माती उठेरोंचा। दुनिया एका तीर बहीरा दापनी प्रेम अरको तीर अर्थात एका तीरों नसक्ष एई उदारनो राम्र प्रदीपको। आपनो प्रेम मा कमी उन्चा दीना दुबई सतर का उन्थे। खादा, बसता, हिंडदा, डूलदा प्राय संगय इंड़ थी उन्हेरू। स्कुल क्यामपस पनी संगय जान थी। एक देखी और को टाड़ा हुना न परुस्पनेर क्यामपस पनी संगय पढ़ने योजना बनाय का थी। पढ़ाई पची प्रदीपली रामला आपनो बाबा को कमपणी मा मैनेजर का रूप मा कामगरना अफ़र गर्यो। उसको इमानदारी तार लगन चिलताले प्रदीपला भित्रकते छोय को थी। राम का लागी कि कोच चसकाना आखो बने जेंबायो। उसले प्रदीप को यो सुननर प्रस्ताब सहजी स्विकार करयो। अब उनेरू जागेर को सिल्चिलामा पनी संगय बाए। आपनो साथी आफों संगय होदा दुबै खूसी थी। प्रदीप को बाबा देरेजा सुभ्यापार को लागी देश भाईरने बाईर आणों थे। आमा च्वरा को प्रगती देखना नपाऊंदे बिती सकनु भाईको थे। तेसले सहर मा प्रदीप येकलो पनी बायो। उसले सहर तीरे बिये गारे। बिये गरे पनी प्रशास्त समय स्री मातिला चुट्याओन सके राथी संगई भाई पनी दिन मा उख कः कहा बाईर आण थे। वैली काई विधा मीर आयर बाईर रेस्ट्रेंट मा खाना खाना लई जान थे। श्री मातिले पनी उसको बेश्तत ताला राम रारी बूजे की स्रीमतिला दुखना हो स्वनेर प्रदीप ले कर्म नो कर राख्यों बाड़ा दुने देखी लुगा दुने सम्म सब्बई नो कर लेने कर्थियो सुरम को रामरे पारिश्रम एक दिये को थि उसली ब्यापार के लागी वनेर एक दिन प्रदीप सिंगापूर जाननु परनिवायो त्यसमा रामला पठार उन्थियो वने किनो उन जानते हो लागा कर्म स्रीमति दुई जिव की थी उसको स्यार गरनी मांचे चाहिन थियो कि युलने साथी को नाटाली स्रीमति उन्थिव को ख्याल राके दिनी आग्रहा गरे को rates मेरी स्रीमति तेरो जिम्हा माई राम उन्था सहचे बने को थियो रामले प्रदीप के सिर्मती आज बंदा बोली बारी बन देए थी उसको पेट बेलून जस्तो बढ़ देए थी यो पेट मा बच्चा उरकाई रहे कि थी अब त्यो बच्चा पेट बायर निस्कियो प्रदीप एक छोरा को बाबू बनेए तो तई प्रदीप को बचन में ले पूरा गरन सक्ति नकी बनेर रामली खुब एर विचार करयो बांचा मा सवय करयो बजार बाटा सामान ले दीनी देखी और थुप्रे काम गरयो समाज नो चाए सहर को उस चायतो गाउं को बेखतिके जमात तो अनी समाज बनेगो समाजली रामलाई खराब नजर ले रिदीओ, जसको मनमा पवित्रता चा, सोच्छता चा उसे माती समाजली संका गर्न थालिओ उदा हुदा योकुरा प्रदीप को कानमा समेत परयो दोई मैना पचे बलल प्रदीप नेपाल फरकियो ब्रदीप आयको खुषीमा राम उस्वालीना बिमाण स्तल्समा बोल्यों अंगालो हालना राम लेकिये को थिऊ ताडए बसे को राम रो प्रदीप लिवर्धु नया रुख को बोली परदू, मोल तरे मै, तानफ मादा बाई, सासमा प्रदीपको आरपजोटो थियो उसलिए चिमेकी का कुरा शुने को थियो खोट्ठा ताने रहे लड़ाउने का कुरा शुने को थियो गर्वपती सिर्मातिलाई रामले सहची कसर यसतो करना सकतियो तेवopen आपने शाथी को स्रिमातिल है प्रदिप को अस्तो गिनलागद कुरा सुनियरा रामले आका भरे आऊचु निकालयो अब उसको कमपनी में काम पनी न गरने राजसमा को मित्रताला यहीं टूंगो लगाऊने ओने वीचार करच प्रदीपले यो कुरा स्रिमातिला बन्ना सकता है नौकर को मार्देम बाट उसकी स्रिमातिले थापाऊंचे अनि बहे को सब्वे कुरा बताई दीन छे। नौकर्डे पनी रामको असली बेक्तित्तो बारे बताऊंचे यो सब्वे एथार्ता सुनेर प्रदीप छांगा बाट खासे जहें उन्छे तर अब उस संगा पहली को जस्तो मित्रता बांकी उन्दे नौकर को अब इसे संग्रा को सिर्षक अथा मैया को बाचन शुनाऊंचे मैं यालाई कतिखेर गर पुगुलार आमाला आपको कख्चे साथ मा प्रथम भायको खुषी को खबर सुनावला बने लागी रायको थियो मैया खुषीले अगी पसी बंदा चीटो चीटो गर आयपुगी उप्री देर बुरको सी मार दई उगर आये पुगदा आगन मांचे को भील्ड थियो भील्ड देखे पसी मैया को मुटू जिरिंग गर्यो डर लागे जसतो बयो किये बयको बने जिग्यासा बाल थाली उसले पंचमी का पाइला गंदई मैया गर को डोका मा के पुगई की थी उग एक काशी चिच्चाऊन थाली उसको मुखबाट जरजराऊंद आबाज मा आमा सब्द निस्क्यो जसले खुशी को खबर सुनाऊन उप्रादे मैया गर आये की थी उगी मांचे हाथ फाले रे पिड़ी में लड़ी राखे को देखी ते मांचे मैया के आमा थेन अपु प्रतम होदा कथी खुशी भय की थी मैया यो खबर सुने राआमा पनी खुशी ले उप्रिनोंच बने सोचे की थी तर अब मैया को उफ्राइले कुणे अर्थ राखे न उफ़तलक का गली हाथ कोड़ा लूला वाई गाए अब आमा सब दर समझना मा सिमीत वाई की थीन तस्पीर रिदे मा रहने बने बने बाव मरे सुरा रा आमा मरे टूरा बने चे बई मैया मृत्ती उचेत माई आमा पषी शाके को थीया न मात्र उसलाइ माँचे जन्मे पचे मर्शा बने था थीयो त्यस माथी खादा खादे को गास जस्थ अबस थामा चोडेर आमा ले ती चाणो आफुलाई छोडेर जानु अला बने उसला लागे के थीया न आमा को सोक मा महिया ब्योवाल बने रोई, वो आफो मात्रे रोई ना, उसको कोमल गलाबाटा रूदा रूदा सुकी सके कुरूआई ले, और रूला पनी रूने बनाई, तेहां सबी बन्दा बड़ी रूने पनी उई ने थी, आमा को गोडा छो मा बस सेर महिया ले धेरी थो सोची है, तुझे बिना जैन कहां से पाँ, अपना अनुख किसे स्लाव मूने जैन कहां से पाँ, उसको रूआई ले सबी हले द्रवीत बनायो, छिमे केले पीडी बाट उठायरा बोवर ले आये, रपनी उरून छोड़ी न, शुके को गलारा आबाज ले महिया अजे पनी हिक्का हिक्का गर्दे रोई रही, आमा को बियोग मा रोई रही कि महिया ले अब बाले समझन थाली, बा महिया कला की बिश्वास काम रड़ अब बिश्चे की एक अरकी आमा अर्थात महिया ले चुरक्षित महसुस करना सकनी बाता बन पाये न, बाजायली रक्षि पीर, जुआतास कले रडुन्मनाओ दे कराऊं थे, नाना थरी गाली बग थे, हुदो नहुदो बोल थे, महिया को अफने अस्तितो संकट मा पर दे गयो, कही चमय में बाले दोस्त्रो बिये गरे, समने तया दोस्त्रो बिये गरता चोराशोरी दुखी उन्चन, तर महिया खोशी बाई, उसले अब आफो एकली न बायेको, बालाय समालने कांची आमा बायेको, मा थोरे बाये पनी खोशी जनाई, तर आमा गुमाउनों को पूरे फेरियो, फेरियो बंदा पनी सासन चलना थालियो, तैसको मार मा परिवाईया, उसले पोड़े को देखी, खाय को, लाय को, निड़े को समने कांची आमा बालाये ठेगान में राखने कांची आमा को सकती देख रहू, आम से खोशी बनी थी मैया को सिप, कसे का अगिलतीर चल देगा, आफनो बाबु को अगाड़ी होस्या कांची आमा को अगाड़ी, कापी कलम्र किताब समाउने मैया का हाथ ले अवहस्या, डोको नामलो समाउने बाये, आफने गर को अगिलतीर बाट साथी संगी स्कूल कायको देखता, उसको मन पर थियो, करकाई काम दन्दा, गोवर फालने, चुलो चोको गरने, कास तावरा, अनि कुडो पराल करने उसला लगाईयो, काम ले पड़ाय खाय दियो, दुखात बिचरीलाई तेथी बेला लाग थियो, जती बेला मरी मेटेर गरको काम दन्दा गरदा पनी कांची आमा ब उसला बली बाती था थियो, तेसे लिए उस चुपचाप साना सकने सम्मा साधे गरी है मैया सुरीलो आवाज मा कसली मैयाला बोलायो, व एता उती फरके रहे है रही, एता की एता, उसले आफ यहाँ चुपचाप बने र मैयाला देखाई, बल्ला देखी मैयाले एक चीन तलमाती एरी रही, आवाज बिल्कुल चीने को जसतो लागयो, तरह पईरनली अलमल्ला परी मैया, चीने नवर मैया, हाप फुला चीनाओना खोजी आर केले, मत जुमा केता, आमी संगे पड़े कोईने साथ समा, ए जुमा बो, मैया जल्यास सबै, फेर एक पटक उ मैया समझें छे, उन्हे दिन जुमार उस संगे इस्कूल जान थे, उस संग गर फरक इन थे, साथ कक्चा समसंगे उन्डर ले पोड़े का थे, बिच्चाई मा, जुमाला उसका का का काले, सहर को कुने रेस्ट्रेंट मा जागिर लगाय थे, ति उस संगे छुटे को थे, द काम रे उन्च, मला खाना लाउन पुगे के छ, गाउमा बंदा तो कतियो कति सुखा उन्च सहर मा, बरुमा आफन सावला बनेर, मैलेने काम गरने रेस्ट्रेंट मा काम लगाय दिने सहर करचू, सहर रपईसा सुने पसी, मैया को अनुहार मा अराय को खुसी फरकियो, उक ख खुसी भई, उक खुसी लाम समय समय काहम राखना, एक रात मैया का अरबाट निस्की, वो निस्की को कसे रिथा पाय न, अनि मैयार जुमा एक साथ सहर पुगिये सहर राय पसी, केई दिन मैया जुमा को डेरामा बसना थाली, जुमा बेलुका रेश्ट्रेन जाने गर थी बने, मैया गर कुरेरा बस थी, व्याना मात्र जुमा गर आऊं थी जुमा को जस्ते प्रगति गरने मैया को रहरले मुना आलन थाली सके गुथियो, केई दिन बिदे, जुमाले साथी मैयाला आफिले काम गरने रेश्ट्रेन मा काम मा लगाई दी शुरू शुरू मात महिया ले रेस्ट्रेंट को कामगर्ण सारे अप्ठारो गयो। विस्तारी जुमा को सव्यगले करदावु छिट्टी रेस्ट्रेंट को बातावण में गोल मिल भाई। काम सिक तेरे कर दे गयी। यसरी महिया ले कामगर्णी को बरसदीन बैसकता पनी कमायोला पैसावनेर उचक्का परण धाल छे। एक दिन अचम्मा बायो। रेस्ट्रेंट में एक जना ग्राहक ले महिया ले सारीरिक संपर कुर्णी में ती प्रस्थाब राख्यो। उरी इसले चूर भाई अनि ग्राहक को गालामा कोस्चेर एक्थर पड़ लगाई दी। यो कुराउसले आपनी साकी जुमाला शुनावदा जुमा मुर्चा परी परियासी। गिना की जुमा को जिवन में अपनी अस्ता कटना गटी राएका थे। शुरू सुरू मात जुमाले पनी महियाले जस्ते कईयों ग्राहको गालामा थपड लगाई कियो। तर सोहर को जि परिदक्क महियाला शुनाई या पईसा वायपशीने प्रगति पायको मानींचा। पर यसमा मला कुनही पश्चाताप चाहिला। सुरू मा शुक महिया तरिकाले बाचे के शुक्यारे। जुमाका कुरा सुनेर महिया आश्चरी चाकित वाई एक औरो हेरे को हेरे वाई। एक मंद जुमाको कुरा ठीको जस्तुपनी लागयो माई आले। आखिर बोको पोटले अरे बासनापन्त सके देने बन्ने समा उपगी। बासना का लागी केने केते गर नहीं पर्छो। मुटु दारो पारी। महिया आव सहर्मा सरीर बिशन राजी भाई। मोल तोल करे रहो ग्रहाक संग बशन थाली। उसका लागी ग्रहाक आव देपता बन थाली। मीटो खाना रामरो लाउन सकने भाई हर दाय अर्दे। जेवस महिया ले छोटो समय में रामरो प्रगति करी। उसला जे कुरा को बाब थियो तो पाउन थाली। उसको शरीर नहीं उसको परिवर्तन रा प्रगति को कारक बन रपुगयो। आपने ला दन्य बाद दी। असला बेष्चरी जोरो पने आइ राएकु थियो अनुहार रात हो थियो चिट चिट पशिना पने आइ रायकु थियो। कियो अ जुमाले आफना हाथ उसको निधार मा राखते भी। थियो भाली। ती मिले जोरो आय के जुशते उच्छा पुछा लूच। युमाले उप गुमीरांचा, टाउको दुखन धालचा, मैया पने रूम धालचे एर मैया, अब रुएर के यह उने वाला छैना, जे नौनुत्यों तो पैस सक्यों, आफिला समालने कोशिस कर मैया तहले तह पैसा कमारे राम्रोल आवने, मीठो खाने, अनि मैली जस्तले शूकि जवन बितायोने सब्ना देखिती हिस तर आपने सपन सबे का अपने कारंडी चकना चूर पारी स्वाव. पैसा को लागे आपने जिन्दगी लानी बर्भात पारी स्वाव. अब तब ये लिख कमाया का है सबबें पैसा को के काम ? जुमाली रोई रहे कि महिया ला आपनो अंगालों मेर आखेर सम्झाई. अब उमा बास दिन, महियालाई एस पो लागयो, अब महियाको कथा सार चंग सेपमा एसरी पढ़ना सकीने बावयो महियालाई आमाले छुडर गए पची उटूरी बाई, बाले कांची आमाले आये कांची आमार बाह दुबई देखी सायरन, जुनकुरा महियाले पनी सान सकीना इसकुल पड़दा के आफनी साथी जुमा गाउंगये को मेशो मा पैसा कमाउनी रहर ले उस संगई सहर आई रिस्ट्रिट मा काम सुरू गरी, बिस्तारे शरीर बिजन थाली, मनग ये पैसा कमाई पनी गरी तर पैसा कमाउनी लोब मा उसले अरको कमाई गरी, HIV AIDS अब मैया जती बाद छे, ते उसको बोनस को जीवन उने छाँ मैया कथा संग्रा को यो सिर्ष कथा मैले सुनाए निर्दोस्ट जीवन को कथा वयो निर्दोस्ट जीवन को मैया कथा संग्रा बाटा मैले असलाई बाचन गरेको थी निर्दोस जीवन लेखनोंच, नेपाली गीत संगीत मेरो जीबन को अभिन्न पाटो हो बने साहिते मेरो जीबनों, दोवेवे नामा अधूरु रांचु, कुने पिनी कुरामा अगाडी बढ़ना कलागी कुने न कुने बेक्तिको बिशेशाथ रांचु, मलाई नेपाली साह तेमा सदें अगी बढ़ना प्रेड़ना दिनोंगे लेखनोंपर्च अबनेर जगजगाई रांचु, आधरणी अब्यक्ति कभी गजलकार लेखराम सापकटा, सुरे प्रकास बुसाल, सुजन अधिकारी, पुस्प अधिकारी अंजली, सुदिप्तिवारी आयूस, लक्ष निर्दोस जीवनको कथा संग्रह, मैया बित्र संग्रहित, 4-8 कथा आधर हमीले आजग सुरुति संब्यक मा सुनियो, मलाई बांचन देव, मर्नु अगी को बेट, संकामा मीत्रता, र मैया आजगा आमीले बाचन गरेका, एस बित्र का कथा आरून, यो संगई, सुरुति स संबेग मां पत्राचार करनको लागी हमिलाई BULBULSAHITY BULBULSAITY gmail.com लेखेर शुजाब सल्लाहर प्रतिक्रिया देना सकनों छो हाउस्त अरको सुक्रबार अरको कुने गद्दिले राउने छों मंगलबार को सुरुती संबेग में आमरे बेट कार हुने ने छो तब समको लागी प्राविदिक साथी संगर्श विष्ठ रमप्रस्तोता अच्योत की मेरे बीदा हन्छों नमस्कार सुभरात्री